नमस्कार साथियों एक बाद फिर मैं दी पंकर समधार चार्टर अगाउंटेंट आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसुसीएट बहुत इंपॉटेंट चीज आप लोगों को बताने वालों कि कंसल्टेंसी क्या है और कंसल्टेंसी की जरुवत क्यों पड़ती है आप सब जानते हैं कि स्रीक्रिष्न दुनिया के सबसे बढ़ उन्होंने ही युद्ध में अर्जुन को मार्द दर्शन किया और पांडवों का विजे दिलाया तो फिर ये महावारत नहीं होता और महावारत का युद्ध अगर होता भी तो भी हम जीत नहीं पार उसी तरह अपने वैपार में भी सफल होने के लिए कंसल्टेंट की जरुवत होती है बेसिकली हमारी जरुवत क्या है वैपार में हम वैपार से चाहते क्या हैं सबसे पहला कि हमारा वैपार जबरदस्त हो जाए बढ़ा हो जाए दूसरा प्रॉफिट हमारा काफी बढ़ना चाहिए तीसरा गुडविल भी बढ़ना चाहिए सबसे पहला है कि वैपार बढ़ा हो business पहले चाहता है फिर goodwill चाहता फिर profitability चाहता है तो आपका outlook है वो different है but यहां पर यह तिन चीज सारे लोग चाहते ही चाहते हैं हमारा basically success हम लोग कभ होंगे हमकोaja हमको पता है यह हमको लगता है सबसे पहला हमारा operation या जो काम करते हैं वो बहुत जवर्दस तरीके से manage रहना चाहिए दूसरा हमारा working excellence बहुत अच्छा रहना चाहिए इसका मतलब है कि हम जो भी काम करें उस काम में कोई भी flaw ये गलती ना रजाए उसमें कोई भी चीजें छूट नहीं रही हो और वो इतने और वो इतने organized तरीके से होगा कि करने वाला भी comfortable रहेगा और जो services समसे ले रहा होगा या फिर एक department दूसरी department को भी service दे रही होगी तो बहुत smooth running चलेगा कहीं पर भी किसी तरीके का कोई भी information leakage भी नहीं होगा और data leakage भी नहीं होगा fast भी होगा समय भी बचेगा तो working excellence रहना चाहिए next है benefit of internal and external stakeholders कोई भी company का internal stakeholder कों रहते है और external stakeholder कों रहते है बहुत important है internal stakeholder वो है जो की company के अंदर का वेक्ती है इसका मतलब management अपने आपने internal stakeholder है जो shareholder है वो internal stakeholder है और करमचारी internal stakeholder है और हर वो वेक्ती जो की organization का part है organization के अंदर आते है वो internal stakeholder होता है उसके बाद next है external stakeholder external stakeholder कोन होता है जो की company से connected है जैसे हम जिससे माल खरीटे हैं, जिसको माल बेचते हैं, जिससे खरीटे हैं, जिसको माल बेचते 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 हैं और उस organization को बंद भी करवा सकते हैं इसका मतलब यह है कि society चाहे वो सामने से directly आपसे respond करे या ना करें लेकिन आपका वैपार अगर टिका हुआ है तो society में कोई negative चीज नहीं है या फिर वो इतनी नहीं हुए जिससे कि आपका वैपार बंद कर सकें तो वो external stakeholder होगे तो हम वो ऐसी business करें जिससे internal लोगों को भी हमेशा फाइदा हो और external लोग भी संतुष्ट रहें next है vision fulfillment कोई भी company और हमारा life तक में vision रहता है कि हम क्या करना चाहते हैं उसी तरीके से company या business जो होता है उसका भी vision होता है उसमें सोच होती है कि हम वैपार में business में कहा तक आगे जाना चाहते हैं और उसमें क्या करना चाहते हैं जब यह हमको clear हो जाता है तो हम लोग उसके पीछे दोड़ते हैं उसके पीछे काम करते हैं उसको accomplish करने के लिए काम करते हैं उसको बोलते हैं विजन, तो विजन के फुल्फिल्मेंट अगर हो जाता है, तो हम लोग सक्सेस फील करते हैं, और जब एक विजन कंप्लीट होता है, तो हम लोग फिर से नया विजन की तरफ या और बड़े और अच्छे गोल की तरफ जाने की सूचते हैं. नेक्स है, हमारा ये जो सक्सेस फंको चाहिए, वैपार में उननती चाहिए, सारा चीज़ चाहिए, इसमें हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये दुश्मन कौन है, हम अब्जर्वर बन जाते हैं, अब्जर्वर बन जाते हैं, इसका मतलब ये, कि अगर कोरोना आया है, तो कोरोना से सब पीडित हैं, हम भी पीडित हैं, आप अपने आपको पीडित समझ लेते हैं, जो भी स्थिति आते हैं, उसमें आप अब्जर्व करते हो, उसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट करना चाहिए, लेकिन एक्टिवली पार्टिसिपेट करने के जगा आप क्या बन लेकिन हम लोग परिस्तिती को ही दोश देता है परिस्तिती हमेशा लाइफ में नहीं नहीं परिस्तिती आएगी चेंज होती रहेगी लेकिन हमको उससे आगे सीखना और आगे बढ़ना है केवल दोश नहीं देना है रास्ते भी निकालना है next हम staff के sincerity पर दोश देते हैं कि staff ठीक से काम नहीं करता है staff के sincerity पर दोश देते हैं तो आप एक बात बते है staff को training किस ने दिया staff को रखा किस ने आप ने रखा choose किस ने किया आपने choose किया उसके बाद भी दोश को न दे रहा आप ही दोश दे रहा तो इसका मतलब है कि आपके हाथ में सब चीज़ है, स्टाफ को आप निकाल भी सकते हो, दूसरा स्टाफ को आप समहाल भी सकते हो, तीसरा स्टाफ को ट्रेविंग भी दे सकते हो, लेकिन क्या हम यह करते हैं, यह अपने आप से पूछेगा, नेक्स है हम परिशान होते हैं कि ह उसमें अपना दिमाग लगाया हो, अपने तरब से कोई काम किया हो, और तब आपने डांट दिया हो, कि बस, ये वाला चीज मैंने बोला नहीं, तो तुमने किया क्यों, जितना बोला जाता है के बल उतना ही काम करो, ऐसा हम ही कई बार बोल देते हैं, जब हम ऐसा बोल देते ह है कि अपना बुद्धी नहीं लगाना है मालिक नराज होते हैं तो आप उस गांट को खोलिए जाए बात करिए कि सेल्फ इनिशेटिव कहां कहां पर लिया जा सकता है और किस जगा पे नहीं लेना उचीत होगा नेक्स है हमारे पास exact system of process of working नहीं होती आप देखिए सुबेरे आप office में जाते हैं या अपने काम पे जाते हैं तो उसके बाद में जो लोग आपको ज़्यादा परिशान करते हैं आप उसके problem को solve करने पे लग जाते हैं क्योंकि वो आपको परिशान कर रहे हैं आप परिशान हो रहे हैं तो हम जिस चीज में जादा परिशान होते हैं सबसे पहले उसको ही solve करने ही कुशिश करते हैं हमने चीजों को structure करके नहीं रखा क्या ऐसा हो सकता है कि दिन का सुबेरे का 3 गंटे का slot हमने ये रख दिया कि जो भी problem वाली चीजे होंगी पहले उसको solve करेंगे और उसके बाद उननती वाली चीजे या फिर आगे बढ़ने वाली चीजों पर काम करेंगे इसके बारे में एक बार सूचिएगा हमारे पास ideas जबरदस्ट होते हैं बहुत होते हैं पर हम अपनी असफलता से हमीशा डरते रहते हैं तो असफलता से डरेंगे तो हम लोग काम ही करेंगे और काम नहीं करेंगे तो सफल होने हैं बहुत दूर की बात है हम लोग उसी जगह पे ठहर जाएंगे और आगे तक नहीं बढ़ताएं ह Chand हम हमेशा change and growth की बात करते हैं हम हमेशा बोलते हैं भाई !! चेंज होना चीफแए मैं एकडम नए सिस्टम को फॉलो करने की कोशिश करता हूं, मैं अपने वैपार में नहीं चीज़ों को एपलाई करने की कोशिश करूँगा, करूँगा, लेकिन किया है क्या, ये चीज़ देखिए, दूसरी चीज, आप ये भी देखिए, क्या आप केवल बोलते हैं, या सच में कभी करते भी हैं, क्योंकि बातचीत करने में हम अपने आपको modern बताते हैं, अपने आपको ज़ादा चीज़ें करते हैं, ऐसा बताते हैं, लेकिन सच में शायद सारी चीज़ें नहीं करते हैं, वो आपकी सोच जो रहती हैं, सोच बन कर रह जाती हैं, क्योंकि जब हम लोग apply और implement करने की बात करते हैं, उस समय जाकर उनको लगता हो जाने को, यह वाला काम नहीं भी किये, तो क्या समझ में आगा, तो यह हम लोग अपने आपको excuse कई बर देते हैं, या नहीं देते हैं, आप खुछ से पूछिएगा, नेक्स है, हम cost benefit analysis नहीं कर पाते हैं, इसका मतलब कोई भी निर्ड़ा लेना है, तो निर्ड़ा में लागत क्या हैगी, समय क्या लगेगा, हमारा time क्या waste होने वाला है, या फिर use होने वाला है, और हमारे staff का क्या time use होने वाला है, और उसकी total costing कितनी हमारा लागत कितना है, और short term में हो या long term में हमको benefit क्या होने वाला है, यह सारी चीज़ हम लोग कभी analysis नहीं करते हैं, या फिर पूरी analysis नहीं करते हैं, इस चीज़ को करने की अवश्यक्ता जरूर है, next है, हम human resource की value को नहीं समझते हैं, हमको ऐसा लगता है, यह वेक्ति का 2000 उपए बढ़ाएं कि उस स इसके बाद अब यह जो सीग गया है, तो हो सकता है कि आपका दिन का एक घंटा बचा देता होगा, आपको दूसरे किसी नए वेक्ति को रखकर दस line बोलने की जरूरत पड़े और इसको केवल एक line बोलने से या दो line बोलने से आपके काम को सिद्ध कर दे, तो उसकी value बहु नहीं कर पाते हैं, और आगे देखते हैं, हम लोग payment कम देते हैं, लेकिन trust बहुत जादा करने कोशिश करते हैं, हमने computer operator को रखा उसको 5,000-8,000 रुपए payment कर दिया, और उनको सौरे password दे दिया, हमारे account के भी password दे दिया, और हमारे mail के भी password दे दिया, हमको तहस नहस करने का अधिकार दे दिया, और हम यह कहते हैं, कि भाई, मैंने तो तुम पे बहुत जादा trust किया था, तुमने दुखा दे दिया, भाई, आप उसको properly remunerate कर रहे हैं कि नहीं, pay कर रहे हैं कि यह भी देखिए, क्या वो जादा काम कर रहा है, तो उसको पैसे भी देने पड़ेंग है, लेकिन ना कोई document है, ना कूछ है, जब भी कोई हमारे उपर case करता है, पुलीस में complaint करता है, उस समय हम लोग बड़ा मोटा रकम देकर चीजों को settle करने की कोशिश करता है, क्यों ना हम लोग HR system follow करें, हर व्यक्ति को जो हमारे organization में आगा, उसका सारा documentation complete करें, documentation को properly रखें हैं और रखने के बाद में हम लोग उस document को हमेशा legal angle के अनुसार हमेशा basis बना के रखें, अगर कोई छोड़ कर जा रहा है और उसका settlement कर दे तब भी अनुसी sign करा कर रखें, कर सकते हैं, ऐसे बहुत सारे काम होते हैं, जो HR system में किये जाते हैं, HR system आपके organization के manpower को बचाता है और आपके पूर सिस्टम, business के system को भी बचाता है और उसको सम्हाल कर रखता है, कहीं पर कोई employee अगर गरबढ़ कर रहा है, तो उसके साथ counseling भी HR, जो department है वो करता है, right, next हम दोस्तों और परिवार वालों के information suggestion पर trust करते हैं, अगर कोई consultant ने आपको कुछ भी बता दिया, और एक तरफ आपके दोस्त में बता दिया, तो दोस्त की बात को आप तुरंट trust कर लेता है, trust करना गलत नहीं है, उस पे बिना सोचे समझे trust करना गलत है, क्योंकि आप वैपार करने बैठे हो, कोई relationship build-up आप घर पे नहीं बैठे हो, तो जब वैपार करने बैठे हो, तो consultant भी अगर बोल रहा है, आप चाहो तो उसको verify कर लो, जरूर करना चाहिए, और अगर कोई दोस्त भी बोल रहा है, तो उस चीज़ को ध्यान में रखके, priority देकर आप उसको भी proper research और search कर सकते हो, चाहिए, खुद करिए, चाहिए अपने employee से या आपके किसी consultant से करा सकते है, नेक् अगर बैठा है, तो भी उसके साथ क्या होना चाहिए, वो भी हमने training ने दिया, training भी, मुझे लगते है, मैं ही training दे रहा हूँ, लेकिन मैं कोई training ने दे रहा हूँ, अगर ऐसा मैं करता हूँ, तो फिर मेरा वैपार चल चुका, तो professionals हर जगा चाहिए, consultant हर जगा चाहिए, क् आपके पास time रहेगा, time कब रहेगा जब आप रोज के छोटे-छोटे-छोटे problems में नहीं फसे रहोगे, कब नहीं फसे रहोगे, जब आप consultant हैर करोगे, next, हमको success मिलने में कितना time लगेगा, उसके बार में कभी नहीं सोचते हैं, भाई सोचो ना, आपको 10 साल में success चाहिए कि 5 साल में चाहिए, कि 2 साल में, life, हमारा जो life है न, हमारा life का हिस्सा time ही है, कितना दिन जीएंगे, अगर हमको पता चले कि, हम लोग 50 साल जीने वाले हैं, आपको बलेंगे, 50 साल में success चलेगा, तो आपको बुरा लग जागा, नहीं मेरे को 50 साल में चाहिए, मतलब आपको आप लागू करते हैं, पूरी चीज़ां को, यस और नो, फुद से पूछिए, मैं नहीं बोल रहा हूँ, हम analysis करना जरूरी नहीं समझते हैं, कोई भी इस्थितिया आती है, हम लोग तुरंद उस पर react कर जाते हैं, लेकिन उसमें analysis करने की जरूरत नहीं समझते हैं, हम confidence के स साथ execution नहीं कर पाते हैं, इसलिए consultant की जरूरत पड़ती है, आपके दिमाग में idea आयडिया है, तो फिर आप में बोले हाँ, मेरे पास 10 आइडिया है, लेकिन किसको करना ये कौन बताएगा, ये आपको consultant बताने वाला है, आप किसी जानकार वेक्ती से उस subject matter पे expert से आप बात करिए, अब अगर हम लोग देखेंगे इतने सारे problems को, अगर हम लोग summarize करने की कोशिश करेंगे, तो फिर क्या पाने वाले हैं, तो अगर हम लोग summarize करेंगे, सबसे पहले हम ये देख पाते हैं, कि हमारे पास ideas की कमी है, या ये कहें कि proper ideas नहीं हमारे पास, दूसरा, ideas जो analysis नहीं कर पाते हैं, और analysis करने से भी हम उस पर confident नहीं हो पाते हैं, next है हमारे decision, proper हम ले नहीं पाते हैं, या तो छोड़ देते हैं, या बिल्कुल भी नहीं ले पाते हैं, और last but not the least, lack of execution, execution सबसे बड़ा problem है आज की date में, काम को सोच लेते हैं, लेकिन करते नहीं हैं, या कर वी हुख मैं outwardly लेकिन कर थाब़ा को सबस्ते हैं.